लीजा हेडिन फिल हाल किसी रिलेशन्चिप में नहीं है वे अपना सिंगल स्टेटस खूब इंजॉई कर रही है फाल ही में क्वीन फिल्म में उनके रोल के लिए उन्हें काफी तारीफ मिली वे जल्द ही आक्षे कुमार स्टार फिल्म में दिखाई देने वाली है गीतकार गुलजार इस इंडस्ट्री का हिस्सा सालों से रहे है हाल ही में उन्हें दाला साहिब फाल के अवर्ड मिला है आसकर ग्रामी और फिल्म फेर जैसे वार्ड पाने के बाद भी उनकी शक्सियत में कोई बदलाव नहीं आया है उनसे तारीफ पाने की ख्वाहिश हर किसी में होती है इस मामले में विद्ध बालन और अनबीर का पूर किस्मत वाले साबित हुए है गुलजार ने हाल ही में विद्ध और अनबीर की ये कहते हुए तारीफ की कि दोनों ही बहुत अच्छे आक्टर है अक्षिकुमार एक बार फिर सिंग के अफ़तार में नजराएंगे उनकी फिल्म सिंग इस ब्लिंग का पोस्टर भी रिलीज हो चुका है ये फिल्म अगले साल जुलाई में रिलीज होगी इस बार उनकी इस फिल्म को प्रभुदेवा ने डारेट किया है वैसे पिछले कुछ समय से अक्षिकुमार की फिल्म में बहुत अच्छा काम नहीं कर पाई है ऐसे में शायद अक्षि अपनी पुरानी सफलता को बुनाना चाहते हैं सुनाली बेंदरे अब चोटे परदे पर कुछ जादा ही आक्टिव हो गई है कुछ रियालिटी शोज में जजज बनने के बाद सुनाली अब कलर्स के एक और शोज मिशन सपने में सूतधार का केदार निभा रही है उनका कहना है कि शोज में कुछ सलेब्स को तो मैं पहले से जानती थी चाहे वे सलमान हो या रनबीर उनके साथ काम करने में काफी मज़ा आया सलमान के बारे में तो सभी जानते हैं वे कितना सोशल वर्क करते हैं इस बार जब मैं नए और यंग लोगों से मिली तो पता लगा कि वो कितने केरिंग है वरुन और सिधार्थ मुझे बहुत पसंद आये उन्हें देखकर लगा कि वाकी उन्हें देश की फिक्र है और अपनी तरफ से कुछ करना चाहते हैं चाहे वे स्मॉल कॉंट्रिबीशन ही क्यों ना हो आक्टर राजीव खंडेलवाल कार धुरकटना में घायल हो गए हैं हाथसा उस वक्त हुआ जब वाटर किंगडम में अपनी फिल्म सम्राट अन कंपनी का प्रमोशन कर वापस लौट रहे थे रास्ते में उनकी कार सामने से आ रही कार से टकरा गई और वे अपना बैलन्स खोते हुए पेड से भिड़ गए राजीव को फॉरन अस्पिताल में भरती कराया गया जहां उन्हें तीन हफ़ते के बैड्रेस की सला दी गई है टीवी के दाशिंग स्टार रहे राजीव कंडेलवाल की शुक्रवार रुलीज हुई फिल्म सम्राट अन कंपनी बॉक्स ओफिस पर अंधे मोग गीरी जादे तर इंग्लिश मीडिया ने फिल्म की खिचाई की और एक आध स्टार दिये वहीं फिल्म की प्रमोशन भी ढंक से नहीं की गई नतीचतन फिल्म पहले विकेंड पर बमुश्कल एक करोर रुपे ही कमा पाई लंबे अर्से से माधुरी दिक्षित ने एक आक्ट के तौर पर सब को अपने हुनर से लुभाया है और हाली में माधुरी ने गुलाब गैंग में गाना भी गाया लेकिन अब सुनने में आया है कि माधुरी में एक और छुपा हुआ टालेंट है जो आजकल बाहर आ रहा है जी हाँ आजकल माधुरी का विताय लिख रही है एक सूत्र की माने तो माधुरी अपनी फैमिली के लावा किसी के साथ अपनी पोईम शेयर नहीं करती लगता है आयुशमान कुराना को रागिनी MMS का गाना बेवी डॉल काफी भागया है आजकल आयुशमान अपनी फिल्म दम लगा के हैशा के लिए शूटिंग कर रहे है और शूट से ब्रेक के दौरान भी वे बेवी डॉल गाते रहते हैं विद्धा बालन की बात करें तो उन्होंने कुछ समय पहले कहा था कि उन्हें साउट इंडिन खाना बेहत पसंद है लेकिन अब वो पंजाबी खाने की शोकीन हो चुकी है उनके करीबी मित्र का कहना है कि आजकल विद्धाय कच्छे नौर्थ इंडिन कुक की तलाश में है जो उनके घर में उनके लिए राजमा चावल छोले भटूरे और इसी तरह की पंजाबी क्यूजीन बना सके प्रैंका चोप्राइस ओक्टुबर मदुर भंडारकर की फिल्म माडम जी की शूटिंग करने वाली है इस फिल्म में उनका केरदार एक पॉलिटिशन का है लेकिन फिल्म की शुरुवात में वो एक आइटम गर्ल का रोल प्ले करेंगी जो राजनीती में कूच जाती है खबरों की दुनिया में आईए हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िये हम मिलेंगे फेस्बुक पर हम दिखेंगे यूट्यूब पर हमें फॉलो कीजिए ट्विटर पर हमरों के साथ बने रहे राद दिन